हे फ्रेंड्स, आजकल कई लोग डेयरी का दूध बंद करके नारियल का दूध पीना पसंद करते हैं या नट्स का दूध पीना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर नारियल का दूध तो बना देते हैं, उसको तो इस्तेमाल कर सकते हैं हम, बट जो इसका पल्प है उसको कहाँ इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी लेकर आई हूँ, बहुत ही healthy nariyalkeladdoo। उसमें ढेर सारे हमने ड्राई फ्रूट्स डाले हैं और इसमें ना ही चीनी है और ना ही इसमें घी डाला है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो हम नारियल की गिरी लेंगे लगभग एक कप जितनी। इसको हम करने वाले हैं ग्राइंड। तो इसमें आप एक से डेढ़ कप जितना पहले पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कप डाल रही हूँ, आप थोड़ा-थोड़ा करके भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे। तो इसको ग्राइंड होने में लगभग दो से तीन मिनट ज़रूर लगेंगे, तभी ये बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड होगा। ये देखिए, अब हम इसमें थोड़ा सा जो बचा हुआ पानी था, डेढ़ कप में से जो आधा कप बचा पानी था वो हम इसमें डाल देंगे। और साथ ही एक कप जितना पानी मैं और डालूँगी, तो लगभग यहाँ पर तीन कप जितना पानी मैंने पूरा इस्तेमाल किया है। अब हम इसको बिल्कुल अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। तो जितना दूध है हमारा वो तो तैयार हो गया इसका। तो अब आप शेक बना सकते हो, उसको स्मूदी बना के पी सकते हो। तो इसके तो बहुत इस्तेमाल है। छाछ भी बना सकते हो, मेरी रेसिपी आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसकी मैंने छाछ भी बनाई है। और यहाँ पर जो पल्प बचा है, अब हम इससे बनाने वाले हैं लड्डू। तो बहुत ही tasty, बहुत ही healthy और डिलीशियस लड्डू बनेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, दूध को हम रख देंगे एक बर्तन में निकाल के, कांच के बर्तन में निकाल के साफ़ सुथरे, और इसको आप फ्रिज में रख लीजिए और आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं तीन से चार दिन के लिए। बस, तो ये हमारे दूध की तो रेसिपी तैयार है। अब हम लड्डू की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगभग वन फोर्थ कप जितने बादाम लिए हैं, उसको अच्छे से रोस्ट करना है। इसमें हमने कोई घी का इस्तेमाल नहीं किया है। साथ ही यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप जितने लिए हैं काजू, इसको कंटिन्यू चलाते रहना है स्लो फ्लेम पे। और ये देखिए, ये भी रोस्ट हो गए हैं, इसको भी हम निकाल देंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़े से पिस्ता लिए हैं, लगभग दो टू टेबल स्पून जितने, और इसको भी अच्छे से रोस्ट करते हुए निकाल देना है। और यहाँ पर हमारा जो बर्तन है वो गर्म है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर ज़्यादा गर्म है तो गैस को थोड़ा बंद करके फिर इसमें नट्स डाल के उसको चलाइए। और यहाँ पर मैंने Pumpkin seeds लिए हैं लगभग टू टेबल स्पून, इसको भी अच्छे से, आ, बिल्कुल अच्छे से ये पॉप होते हैं तब आप इसको निकाल सकते हैं। और यहाँ पर अब हम गैस बंद कर लेंगे, because खसखस जो होती है उसको ज़्यादा टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं होती है। तो बस जो गर्म है हमारा बर्तन उसी में अच्छे से उसको रोस्ट करेंगे और इसको भी निकाल के अलग कर देंगे। तो अब बारी आती है डेट्स की, उसमें जो स्वीटनेस हम ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने ली है खजूर, लगभग आठ से दस, आप अपनी पसंद के अनुसार ले सकते हो कितना मीठा चाहते हो। और साथ ही यहाँ पर छुआरे इसको कहते हैं या Dry dates, वो लिए मैंने चार से पाँच, बहुत ही healthy होते हैं वो। तो यहाँ पर इसके बीज हैं, हम वो निकाल देंगे, एक एक करके सारे खजूर के बीज निकाल देने हैं।
और जो छुआरे हैं उनके बीज ऐसे नहीं निकलने वाले हैं, आप चाकू से तोड़ोगे तो नहीं निकलेंगे बिकॉज़ वो काफ़ी हार्ड रहते हैं। तो इनको हम क्या करेंगे, जो हनुमान दस्ता रहता है उसकी सहायता से इसको तोड़ेंगे। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने नीचे जो चॉपर रखा है उस पर नहीं तोड़ना है, एक्चुअल में नीचे रख के तोड़ना है। ओके, तो इसके भी सीड्स अलग कर देंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ये हल्का सा पेस्ट बन गया। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, लगभग टू टेबल स्पून से थ्री टेबल स्पून जितना पानी ऐड करके इसको अच्छे से ग्राइंड कर लो। अब यहाँ पर जो नारियल का पल्प था वो हमने इसमें ऐड कर लिया है, उसको मिक्स कर लेंगे। साथ ही खसखस और जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट करके रखे हुए थे उनको अच्छे से दरदरा पीस लेना है। बस देखिए दरदरा सा पीस के और उसको हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो बस अब क्या करना है, बिल्कुल सिंपल इसको अच्छे से मिला लीजिए हाथों से और अच्छे से बाइंडिंग करनी है, इसमें बाइंडिंग लानी है। और ये हमारा जैसे हम आटा बांधते हैं उसी तरह से पूरा एकदम अच्छे से बाइंड हो जाएगा। तो यहाँ से अब छोटे छोटे हमें लड्डू बनाने हैं, मीडियम साइज़ आप बना सकते हो, आप अपने हिसाब से छोटे बड़े जैसे बनाने बना सकते हो। तो ये हमारे बिल्कुल डिलीशियस, healthy और यम्मी लड्डू तैयार हो चुके हैं। और ये सर्दियों में अगर आप खाते हो तो आपको इसके बहुत ही बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो बिल्कुल बनाइए इसको और सर्दियों में खाइए। अब इसका दूसरा वर्जन है Cocoa powder. तो वन टेबल स्पून जितना Cocoa powder मिलाए इसमें और साथ ही थोड़ी सी हनी। हनी भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने वन टेबल स्पून मिलाई है। Believe me guys, this is बोलते हैं ना अनदर लेवल का लड्डू बन जाता है जब आप इसमें Cocoa powder मिलाते हो। बहुत ही यमी और बहुत ही healthy और बहुत ही tasty. बस अब इसके छोटे छोटे लड्डू बनाइए और सर्व कीजिए। आपके बच्चों को भी पसंद आएंगे, बड़ों को भी पसंद आएंगे और healthy वर्जन है ये लड्डू का। तो बस आप बनाइए और मुझे बताइए कि आपके लड्डू कैसे बने। Don't forget to subscribe my channel, share with your friends and family and like my videos, and please don't forget to comments also. Thank you so much.